फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे कि पीरियड के दौरान आपका वजन क्यों बढ़ता है। महिलाएं अक्सर इस चीज़ को नोटिस करती हैं, जब उनके पीरियड आने वाले होते हैं तो उनका जो वजन है वो बढ़ जाता है। तो उस पीरियड के दौरान वजन बढ़ता है और कितना बढ़ता है, कब तक रहता है और कितना बढ़ना चाहिए, अगर उससे ज़्यादा बढ़ रहे हैं तो क्या रीज़न हो सकते हैं, इन सभी सवालों का जवाब आपको आज की वीडियो में मिलने वाले हैं। तो वीडियो की अगर जानकारी पसंद आए तो वीडियो को लाइक कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। जो महिलाएं हैं उनका जो वजन होता है वो पीरियड से पहले बढ़ने लगता है। इसका मेन रीज़न होता है हमारे बॉडी में होने वाले चेंजेस और हार्मोनल चेंजेस। अगर आप ये जानना चाहते हैं कि आपकी बॉडी में पीरियड के पहले वजन बढ़ रहा है तो आप चार पाँच दिन पहले से नोटिस करने लगते हैं। इसके कुछ सिम्टम होते हैं जिससे आप समझ सकते हैं कि आपकी बॉडी में वाटर रिटेंशन हो रहा है। जैसे कि आपके चेस्ट एरिया में दर्द हो सकता है, ब्रेस्ट में सूजन आ सकती है, पेट में ब्लोटिंग हो सकती है, आपको खाना पसंद नहीं आएगा, चिड़चिड़ापन या मूड स्किप होना या आपको बहुत ज़्यादा बेचैनी होना, घबराहट होना, ये सभी सिम्टम होते हैं। आपको आलस ज़्यादा आने लगता है कि आपकी बॉडी में जो है वेट बढ़ रहा है। तो जब आपका बॉडी में वेट बढ़ता है तो ये नॉर्मल से सिम्टम आते हैं। अब बात करते हैं अगर आपकी बॉडी में वेट बढ़ता है तो ये कितने दिनों तक रह सकता है। तो फ्रेंड्स, जब आपके पीरियड आने वाले होते हैं तो चार से पाँच दिन पहले आपको इस तरह के सिम्टम आते हैं और चार से पाँच दिन बाद तक रह सकते हैं। जैसे ही आपका पीरियड ख़त्म हो जाता है ये सिम्टम भी ख़त्म हो जाते हैं और आपका जो वेट है, जो आपने महीने भर मेहनत करके आ, कम किया था, वो जो बढ़ गया था वो वापस अपने टाइम पर आ जाता है। इसलिए कई महिलाएं डीमोटिवेट हो जाती हैं। काफ़ी एक्सरसाइज करने के बाद हमने एक या दो किलो घटाया था, वो वापस से वहीं पहुंच जाता है। तो ऐसा नहीं है। इसके लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके लिए बहुत सिंपल सी चीज़ें हैं जो आपको करनी है। देखिए, जब आपका पीरियड आने वाले होता है उसके कुछ समय पहले से आपको कुछ तैयारी करनी होती है। तो अगर आप ये तैयारी करते हैं तो फिर आपका जो वजन है वो बिल्कुल नहीं बढ़ेगा। इसमें सबसे पहली बात होती है, आप जो कैफ़ीन लेते हैं, चाय, कॉफ़ी, ये इनको स्किप करना शुरू कर दीजिए या इनकी जो क्वांटिटी है वो थोड़ी सी कम कर दीजिए। तो इससे क्या है, आपको ब्लोटिंग की समस्या नहीं होती है। दूसरा है नमक की मात्रा। अगर आप पैक्ड फूड खाते हैं या बाज़ार में कुछ खा रहे हैं तो उसको खाना इस टाइम पे अवॉइड कीजिए। इससे आपके बॉडी में वाटर रिटेंशन बढ़ता है और वाटर रिटेंशन की वजह से ही आपका जो वेट है वो गेन होता है। नेक्स्ट होता है आप प्रोबायोटिक का इस्तेमाल कीजिए, जो कि आपको पीरियड के दौरान भी फ़ायदेमंद रहता है, क्योंकि इसमें गुड बैक्टीरिया होते हैं जो आपके पीरियड टाइम में आपको रिलैक्स रखते हैं और आपके डाइजेशन को बूस्ट करते हैं, जिसके कारण से आपको वोमिटिंग नहीं होती है और बेचैनी और घबराहट की समस्या भी नहीं होती है।
इसके बाद है नेक्स्ट कि आपको बहुत ज़्यादा फाइबर वाले फ्रूट खाना शुरू करना है। आप सैलेड खा सकते हैं, फ्रूट खा सकते हैं, जो आपको पसंद है। बस कहने का मतलब ये है कि आपको अपनी डाइट में फाइबर की मात्रा बढ़ानी है, तो ये भी आपका वेट को बढ़ने से रोकता है। इसके अलावा आप सिंपल भोजन खाएं जिसमें ज़्यादा तेल मसाले नहीं हों, तो ऐसा खाने से आपको जो पेट दर्द की, ब्लोटिंग की, उल्टी की, वज़न बढ़ने की जो समस्या है वो नहीं होगी। अगर आपको पीरियड के दौरान बहुत ज़्यादा वज़न बढ़ रहा है या आपको बहुत ज़्यादा दर्द हो रहा है तो आप पेन किलर ले सकते हैं, लेकिन ध्यान रखें कि कभी भी पेन किलर दो से ज़्यादा नहीं लेनी है और ये आपको आगे जाके साइड इफ़ेक्ट दे सकती हैं, तो इसके लिए आप डॉक्टर से कंसल्ट करके ही कोई पेन किलर लें। अगर आपको बहुत ज़्यादा दर्द है तो इसके लिए आप पेन किलर्स की जगह हॉट पैड का इस्तेमाल कर सकते हैं, पेट की सिकाई कर सकते हैं। कभी भी डायरेक्ट नहीं करनी है, पहले एक टॉवल रखना है या कपड़ा रखना है, उसके बाद आपको उस एरिया पे सिकाई करनी है, जो कि आपके मसल जो पीरियड के कारण से या अंदर जो प्रोसेस चल रही है उसमें वाटर रिटेंशन की वजह से जो आपकी बॉडी में सूजन आ जाती है उसको कम करने का काम करती है। जब ये सूजन में जो ट्यूब में आपका ब्लड फ्लो हो रहा होता है और उसमें से निकलने की कोशिश कर रहा होता है, इसी कारण से आपको दर्द महसूस होता है। पर जब आप सिकाई करते हैं तो वो रिलैक्स हो जाती हैं मांसपेशियाँ और वो फ्लो आराम से निकल जाता है। तो आई होप आपको जानकारी पसंद आई होगी। हाँ, मोस्ट इम्पोर्टेंट तो भूल ही गई कि इसमें कितना वजन बढ़ता है और कितने दिन तक रहता है। तो इसमें ज़्यादातर दो से तीन किलो तक आपका वजन बढ़ सकता है और ये चार से पाँच दिन तक रहता है। अगर इसके बाद भी अगर आपका वेट बढ़ा रहता है तो इसका मतलब है कि आपने डाइट में ज़्यादा फैटी चीज़ें खाई हैं, जिसके कारण से आपने सच में वेट पुट ऑन किया है। तो इसको जल्दी से कम कीजिए और हेल्दी रहिए, हेल्दी खाइए।